खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
देश के गृह मंत्री और बीजेपी नेता अमित शाह ने साफ कर दिया है कि बिहार में नीतीश कुमार के नेतृत्व में ही चुनाव लड़ा जाएगा। लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर वो फॉर्मूला क्या हो जिसे बीजेपी और LJP दोनों को मंजूर हो। हमारे साथ हैं प्रशांत किशोर। प्रशांत जी, क्या फॉर्मूला है लगता है जिसमें कि आपको सबकी सहमति बन जाएगी या हर कोई मान जाएगा, या जेडीयू की तरफ से कोई प्रपोजल?
नहीं, देखिए, अभी तो चुनाव एक साल करीब करीब बाकी हैं, समय है चुनाव के होने में, और अभी उसकी कोई चर्चा तो चल नहीं रही है। जिस बयान का आपने हवाला दिया है वो तो क्लियर ही है कि नीतीश जी के नेतृत्व में चुनाव लड़ा जाएगा। जदयू यहाँ सब उस एनडीए के गठबंधन में जदयू सबसे बड़ी पार्टी है, तो चुनाव का जो भी सीटों के बंटवारों बंटवारे का आधार होगा वो पहले जो पहले से जो होता रहा है उसी के आधार पर होगा। इसमें तो
क्या 2009 में जो विधानसभा चुनाव हुए, उसके बाद फिर 2010 में चुनाव हुए, फिर 2014 में हुए, तो अलग-अलग रणनीति बनी क्योंकि बीजेपी के साथ भी बीजेपी के खिलाफ में भी चुनाव लड़ा गया, तो कौन सा फॉर्मूला है जो सटीक दिखता है?
नहीं, जब आप भाजपा के साथ चुनाव लड़ेंगे तो भाजपा के साथ जो पहले चुनाव लड़ते समय जो फॉर्मूला रखा गया था, मोर और लेस उसी फॉर्मूले को फॉलो किया जाएगा।
क्या था फॉर्मूला, क्या है उसका अनुपात?
भाई 2000 देखिए, 2009 में मुझे जहां तक याद है वो भाजपा और जदयू के सीटों की जो संख्या थी वो one is to one point four की रही थी। भाजपा की करीब 101 सीट और बाकी की 140-41 सीटें जदयू की। तो अनुपात जो है वो one point one is to one point four का रहा है। अगर आप 2015 की जीते हुई सीटों का आधार मान लें तो जदयू और भाजपा की जो सीटों का अनुपात है वो करीब करीब फिर वही बन के आता है one is to one point four का। तो मुझे लगता है कि जब भी कभी सीटों की आपस में चर्चा होगी तो उसमें इसी अनुपात के आधार पर आगे बात होगी।
पर सवाल ये उठता है कि इस बीच में अगर बीजेपी के से अलग हटकर नीतीश कुमार चुनाव लड़े तो दोनों ही चुनावों में ऐसा देखा गया 2015 में खासतौर से, जिसमें देखा गया कि बराबर बराबर सीटें बटी, जिसमें महागठबंधन में लालू यादव भी थे तो उस वक्त में और कांग्रेस पार्टी थी, तो बराबर सीटें बची और बाकी बाकी सीटें कांग्रेस पार्टी को मिली। अभी लोकसभा का चुनाव हुआ 2019 में, उसमें भी ये देखा गया कि बराबर बराबर ही बीजेपी और जेडीयू दोनों लड़े और बाकी LJP को गया। तो ये फॉर्मूला भी तो हो सकता है।
नहीं, देखिए, जो 2015 के जिस चुनाव की आप बात कर रहे हैं, पहले तो ये समझ लीजिए कि लोकसभा का चुनाव और उसमें जो भी फॉर्मूला यूज किया गया हो उसका कोई मतलब नहीं है, क्योंकि विधानसभा के चुनाव अलग हैं और हमने लोकसभा के चुनाव में भी हम लोगों ने देखा कि 2019 में जो फॉर्मूला यूज किया गया उसका पिछला लोकसभा के चुनाव के आधार पर नहीं किया गया। 2015 की विधानसभा की जो आप बात कर रहे हैं तो कांग्रेस, आरजेडी और जदयू पहली बार एक साथ चुनाव लड़ रहे थे, तो उस फॉर्मूले का भाजपा और जदयू के सीट बंटवारे को लेकर जो बातचीत होनी है वो उसका आधार नहीं हो सकता है, उसका कोई मतलब नहीं है।
क्यों उस समय भी तीन पार्टनर थे, कांग्रेस पार्टी मिला ले तो इधर ljp है आप दोनों के साथ में।
नहीं, तीन नहीं, वो वो बिल्कुल कंपैरिजन ठीक नहीं है। यहाँ पर मेरी जो अपनी समझ है, बराबर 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 का तो कोई सवाल ही नहीं पैदा होता है। ये अनुपात मैं फिर से आपको कह रहा हूँ, बातचीत के का जो आधार होगा, सीटों के बंटवारे के बातचीत का आधार भाजपा और जदयू के बीच सीटों का अनुपात one is to one point four के आसपास, संभव है कि one is to one point three five हो जाए, one is to one point three हो जाए, लेकिन वो वन इज टू वन नहीं हो सकता है, क्योंकि यहाँ जदयू भाजपा से बड़ी पार्टी है, नीतीश जी का चेहरा है, चुनाव उनके चेहरे पे लड़ा जाना है, मुख्यमंत्री का चुनाव है, इसलिए उसका आधार one is to one point four के आसपास ही रहेगा। मैं भाजपा और जदयू के सीटों की बात कर रहा हूं, उसमें ljp को चाहे जितनी सीटें मिल जाएं, सीटों की संख्या की बात नहीं कर रहा हूं, मैं आधार की बात कर रहा हूं, उनका अनुपात क्या होगा। अगर भाजपा नब्बे सीट लड़ रही है तो उस अनुपात में वन पॉइंट फोर के हिसाब से जदयू को उतनी सीटें मिलेंगी।
तो ljp का क्या होगा, क्योंकि लोक जनशक्ति पार्टी पहले से बीजे जब नीतीश कुमार छोड़े तो, तो साथ।
ये दोनों दल दोनों दल मिलके तय करेंगे और साथ में ljp के साथ मिलके, मैं उनकी ओर से तो बात नहीं कर सकता हूं कि ljp का क्या होगा। मेरा, मेरी जितनी समझ है कि अल्टीमेटली चाहे नंबर जो भी हो, भाजपा और जदयू के सीटों का जो अनुपात होगा वो one point one is to one point four के आसपास का रहेगा, जो कि पहले का फॉर्मूला है।
prashant kishor जब आए थे तो बिहार में नीतीश कुमार के चेहरे को बहुत आगे किया था और जिसका फायदा भी मिला था। इस बार 2020 में आपकी क्या भूमिका होगी? जिस तरह से आप प्रधानमंत्री के आने के पहले बड़े बड़े पोस्टर्स लगते थे, झांसे में नहीं आएंगे, नीतीश को जिताएंगे, और तमाम नारे हुए थे, आपने लिखा भी था और सब जगह चर्चा में आया भी था। तो इस बार 2020 में प्रशांत किशोर क्या करने वाले?
मैं प्रशांत किशोर की कोई भूमिका नहीं है, जो पार्टी भूमिका तय करेगी वो करेंगे। पार्टी अगर जो जिम्मेवारी देगी उस काम को करने का प्रयास करेंगे। आप देख ही रहे हैं, पार्टी ने यूनिवर्सिटी चुनाव लड़ाने का जिम्मा दिया था पिछली बार, तो वो काम किया। इस बार पार्टी ने समझा कि उनकी मुझे मेरी जरूरत उनको नहीं है, तो मैंने वो काम नहीं किया। झारखंड में भी चुनाव हुआ है, पार्टी ने वहां मजबूती से चुनाव लड़ा है, मेरी जरूरत वहां नहीं थी तो इसलिए मैं वहां पर नहीं था।
जहां जहां का जिक्र कर रहे हैं, जहां आप नहीं रहे प्रशांत किशोर, वहां करारी हार मिली, शिकस्त मिली।
नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा, ऐसा
चाहे वो यूनिवर्सिटी चुनाव हो, उसमें तो मतलब बिल्कुल पांचवें नंबर पे भी नहीं, और झारखंड में तो जमानत जब्त हो गए।
नहीं, देखिए, मैं वहां होता तो चुनाव परिणाम दूसरे होते, ऐसी बात नहीं है। मैंने आपको सिर्फ ये बताया कि कई ऐसे इन इन चीजों का सिर्फ मैंने हवाला इसलिए आपको दिया कि कई चुनाव पार्टी लड़ती है जिसमें मेरी जरूरत नहीं है या मेरी जरूरत वहां नहीं समझी जाती है, तो ये तो बिल्कुल ही पार्टी को तय करना है कि मेरी जरूरत है या नहीं है। लोकसभा चुनाव में भी मेरी कोई बहुत बड़ी भूमिका नहीं थी, मैं अपने व्यक्तिगत काम में, मेरे पिताजी बीमार थे, उसकी वजह से मैं फंसा हुआ था। अगर पार्टी काम देगी, जरूरत उनको महसूस होगी, मुझे कोई जिम्मेवारी देगी, तो उसको ईमानदारी से अपनी क्षमता के अनुसार करने का प्रयास करेंगे।
झारखंड में झारखंड में हार की सबसे बड़ी वजह आप क्या मानते हैं? जेडीयू का जमानत जब्त होना।
नहीं, झारखंड में पार्टी का कोई बहुत बड़ा बेस तो है नहीं और जितनी समझ मुझे है, कहीं पर भी आप चुनाव के समय जाकर सिर्फ अगर अपना बैनर पोस्टर लेकर चुनाव लड़ेंगे तो वहां पर जीतने की संभावना बहुत कम है। अगर आप झारखंड में मेरे, जब मैं नीतीश जी के साथ गया था एक मीटिंग में, वर्कर्स मीटिंग में, और उसमें भी मैंने कहा था कि भाई अगर आपको झारखंड जीतना है, जदयू को एक सशक्त राजनीतिक ऑल्टरनेटिव के तौर पर उभरना है, तो आपको चार साल पांच साल मेहनत करनी पड़ेगी। एक दिन में या चुनाव के ठीक पहले चाहे आप जितना प्रयास कर लें, एक साथ आकर चुनाव लड़ने का प्रयास करेंगे तो उसमें बहुत सफलता मिलने की संभावना कम होती है।
ये देखा गया कि अभी जो बैनर पोस्टर की बात कर रहे थे, तो बिहार में भी शायद आपकी बगैर जानकारी के कुछ बैनर्स बनाए जा रहे हैं जिसमें नारे लिखे जा रहे हैं, आ, क्यों करें विचार जब हमारे पास ठीक तो है नीतीश कुमार, तो ठीक तो है नीतीश कुमार। इसकी बड़ी आलोचना हुई थी और लोगों ने कहा कि फिर से करें विचार, नहीं नीतीश ठीक। तो इस तरह के जो नारे गढ़े जा रहे हैं, आपको लग रहा है कि वो उल्टा भी पड़ सकता है?
नहीं, अब ये तो पार्टी है, इतनी बड़ी पार्टी है, कोई नारे लिख, कोई पार्टी ने ऑफिशियली जारी किया हो ऐसी बात नहीं है, और नारे नारों से ही चुनाव जीत हार तो होती नहीं है। पार्टी में जो लोग हैं, किन्होंने किसी किन्हीं ने लिखा होगा उसको आप बता रहे हैं, मुझे उसकी कोई जानकारी नहीं है। इस, इस इन बातों का
एक और, एक और आया है कि पंद्रह साल बनाम पंद्रह साल, नीतीश कुमार के पंद्रह साल मतलब उनकी पार्टी के, और दूसरी तरफ पंद्रह साल आरजेडी के, गिद्ध और कबूतर से दोनों को। आपको लग रहा है कि इस तरह से अगर जाएंगे चुनाव में तो इसका फायदा होगा या नुकसान होगा?
देखिए, मैं समझता हूं कि पंद्रह साल बनाम पंद्रह साल की चर्चा तो होगी ही, लेकिन उससे ज़्यादा जरूरी है कि हम लोग ये भी बताएं कि आने वाले दस साल में, पंद्रह साल में हम लोग क्या करेंगे, क्योंकि ये तो बात ऑलरेडी प्रमाणिक तौर पे जनता समझती भी है और उसके आधार पे दो बार तीन बार वोट भी किया है कि लालू जी का जो पंद्रह साल था उसके मुकाबले पंद्रह साल जो नीतीश जी के रहे हैं वो बहुत अच्छे रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ चुनाव हमेशा सिर्फ पास्ट के लिए नहीं है। जो मेरी समझ है कि चुनाव सिर्फ बीती हुई बातों पर नहीं है, चुनाव में लोग ये भी देखना चाहते हैं कि आप आगे क्या करने वाले हैं। जैसे आपने 2015 का हवाला दिया, तो 2015 में नीतीश जी ने ये बताया कि उन्होंने काम क्या किया, उन्होंने ये भी बताया कि सात निश्चय जो सात सेवन पॉइंट प्रोग्राम है वो अगले पांच साल में करेंगे। तो मुझे लगता है कि पुरानी बातों के साथ साथ आने वाले दस साल में, पांच साल में, दस साल में नीतीश जी बिहार को आगे कैसे ले जाएंगे उस बात की भी चर्चा होगी और उस बात की भी चर्चा होनी भी चाहिए।
बिहार पर आखिरी सवाल है कि 2015 में नीतीश कुमार गए थे जेडीयू आरजेडी के साथ, लालू के साथ, लालू को छोड़कर वो बीजेपी में आ गए। इसके पहले उन्होंने बीजेपी का साथ चुनाव लड़ा था 2009 में, छोड़ करके लालू के साथ आ गए थे। तो ये जो पलटी वाली बात है, इसको कैसे काउंटर करेंगे, क्योंकि उनका नाम ही पलटू राम रख दिया गया है।
नहीं, ये ये तो देखिए राजनीतिक तुक, तुकबंदी है, इसका कोई महत्व नहीं है। देश में अलग अलग राज्यों में अलग अलग नेता, अलग अलग पार्टी समय और ज़रूरत के मुताबिक उन्होंने अपने साथी दल को, को चुना होगा, बदला होगा। उसमें नीतीश जी को अलग से चुनना कि उन्होंने कोई बहुत ज़्यादा दल बदले हैं और दूसरे सब बिल्कुल उन्होंने कभी ऐसी चीज़ देश ने देखी नहीं, ये सही नहीं है। मैंने अपने पहले के इंटरव्यूज में भी ये बात कही है।
पलटू राम का कोई काट है प्रशांत जी आपके पास?
नहीं, वो पलटू राम है नहीं, ऐसा ऐसा कहना ठीक नहीं है, क्योंकि देश में कोई ऐसी राजनीतिक पार्टी नहीं है, शायद एक या दो कोई एक्सेप्शन हो सकता है जिसने अपने 10, 20, 15 साल के राजनीतिक इतिहास में दो तीन साथी दल न बदले हों। ये एक सही या गलत एक सच्चाई है जिसको आपको हमको स्वीकार करना पड़ेगा।
देश की राजनीति में एनपीआर, एनआरसी, ये दोनों एक अजीब सी स्थिति पैदा हो गई है देश की राजनीति में। एक या तो एक पक्ष बहुत मजबूत तरीके से सामने रख रहा है हिंदू मुसलमान, दूसरी तरफ मुसलमान की बात हो रही है, कास्ट और रिलीजन दोनों एक साथ मिलता दिख रहा है। तो ये आशंकाएं क्या है इससे एनपीआर को लेकर के और एनआरसी को लेकर के?
नहीं, देखिए, जहां तक एनपीआर को लेकर आशंका है, वो लोग, कुछ लोगों को ऐसा लग रहा है कि भाई ये एनआरसी की दिशा में उठाया गया पहला कदम है, इसलिए उससे आशंका है लोगों को। एनआरसी को लेकर स्टांस बहुत क्लियर है। अगर आप देश में एनआरसी करेंगे तो उसमें तो रिलीजन के आधार पर कोई लिस्टिंग नहीं है, लेकिन उसमें जो बड़ी संख्या में जो गरीब लोग हैं, जो भूमिहीन हैं, जो मजदूर हैं, उनके पास इस तरह के डॉक्यूमेंट होना जो सरकार की बताए हुए मानकों को पूरा करती हो नागरिकता के, वो तकलीफ वाली हो सकती है। और लॉजिस्टिकली ऑल्सो 130 करोड़ लोगों को अपने सारे डॉक्यूमेंट लाना, दिखाना, बताना, प्रूव करना कि ये सिटीजनशिप मैं यहाँ का नागरिक हूँ, ये ये मुझे लगता है कि गैर जरूरी है। अगर यहाँ जो शरणार्थी हैं या बाहर से आए हुए लोग हैं, घुसपैठिए हैं, जो भी नाम आप उनको दे दें, अगर आपको ऐसा लगता है कि 2-3% ऐसे लोग हैं तो सरकार को कोई इंटेलिजेंट तरीका निकालना चाहिए जिससे कि सिर्फ उन लोगों को चिन्हित किया जाए, उनको पकड़ा जाए, उनको हटाया जाए।
क्या हो सकता है वो इंटेलिजेंट तरीका?
उसके लिए ये तरीका तो बिल्कुल नहीं हो सकता है कि आप 130 करोड़ लोगों को कहिए कि आप लाइन में खड़े होकर अप्रूव कीजिए कि आप भारतीय हैं।
बिल्कुल प्रशांत किशोर, फॉर्मूला और साथ में एनआरसी को लेकर, एनपीआर को लेकर जो आशंकाएं हैं उसे कैसे खत्म किया जा सकता है, इसका निदान और समाधान भी। हमारे सहयोगी विशाल के साथ प्रकाश कुमार, ABP News, पटना।